गुड़ बार्णिंग एब्रिमांड इस्पेशल क्लास और ये हैं इंग्लिस इस्पेशल इंग्लिस दू है जैसा की हमने आप लोग को बताया था कि ये इस्पेशल इंग्लिस की क्लास को मैंने ओर सेक्षन में डिवाइड किया है ना, एक है आपका आपाज मिनिंग यानिक है की बत करेंगे 5-10 मिनटा एक है आपका कॉनस्ट की बात करेंगे जिसे आप बोलोगे Может not रचेकर ग्रैमार से को समन और एक है एक जाम बेश्ट कोरषाँ मैं क्या करता हूं अभी मैं 2 सेक्षन को लेता हूं I can work for something we need to it कर देता है और यहाँ पर आपको क्या leaning a structure करना और और उसके मिन बती घृता शौन को यह फूमे भोल ना बोलना यह तो मिन ब 159 उटीर कमे देखिस फोर अब इसके बादा आपको यह पर आै आपको क्या लिखना है I wanted to फिर यहाँ पर आपको एक्षन वर्ड का फर्ष पॉंद फर्ष पॉंद वर्वी लिखना इतना समस्पाइब अब देखिए इसका तो सेंस निकलेगा यही तो मैं क्या सेंस निकलेगा यही तो मैं तीक है अब यहां पर जो है कोई भी जो भी काम रहेगा बताना चाहता था सुनाना चाहता था पढ़ाना चाहता था दिखाना चाहता था समझ पार हो ना जो भी काम रहेगा वो नानीने के साथ रहेगा और आगे आपका रहेगा चाहता था चाहता था अब यहां पर आपको समझना है मैंने यह आपका पॉंसेप्स है लेकिन यहां पर आपको कुट यानि की word meaning में अभी word related की बात होगी clear अब क्या करना है जैसे मैं कूँ यही तो मैं आपको बताना चाहता था तो देखो एकदम आसान है न यही तो मैं आपको बताना चाहता था तो आपको यही तो के लिए this is what this is what यह थोड़ा standard structure है यह थोड़ा standard structure है यह थे इस वाड़ एक फ्रोम में इसको गोला this is what I wanted to tell you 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 यह आपका हो गाई जाम समझ पाए है अगर मैं कौन यही तो वाह मुझे पताना चाहता था है ना यहां पर देखो है दो केस होता है एक होता है अपका subjective case एक होता है अपका subjective case जैसे सब्यक्टिव केस में ही होता है लेकिन यही सब्जक्टिव केस को अगर subjective case में बाक बात किया जाय है तो क्या होता है यह मुदता है हाँ याद रखना इन दोनों का कभी-कभी आmpfen रहते हो ना जैसे उसे के लिए यी भी दिखा-जासकता है उसी के लिए Hindi लिखा जा सकता है, लेकिन अंतर आपको याद रखना है, अगर उसे को सबसे पहले sentence के सुरवात में यूज़ किया गया है, जैसे यही तो मैं, यही तो उसे, यही तो उसको, समझ में आ रहा, अगर subject की तरह यूज़ किया गया है, तब वहां उसे की English ही लिखन यह समझ पाए, इसमें कोई problem तो नहीं है, कोई दिखकर, तो आपको सीधा यह चीज लिखना है, समझें, इसे पहले note down करिए, अच्छा, इसी तरह, जैसे दो, इसी तरह, अगर C की बात करें, तो C means होगा उसे, लेकिन दोनों अंदर है, अच्छा, C means वहां भी होगा, है न इसका मलब उसे भी होगा, इसका मलब उसके भी होता है, है न, इसका मलब उसके भी होता है, इसको जाना चाहिए, इसका मलब उसको भी होता है, लेकिन अंतर क्या है भीया, अंतर के वन एक बात का है, कि उनको subject, subjective case में यूज किया गया है, या जो है, objective case में यूज किया गया या तो C, लड़की है तो C, लड़का है तो C, अब यहाँ पर देखिए, इसी तरह आगे की बात क्या जाए तो I, और I का objective case होता है मुझे की English आपके दिमाग में जो लीड रहती मी रहती है लेकिन मुझे की English आई भी होती है जैसे मैं कहुँ है मुझे जाना चाहिए आप मी सूड गो तो बोलोगे नहीं आप क्या बोलोगे नहीं आई सूड गो बोलोगे तो अब यह क्या बात है यह यही बात subject की रूप में यूज क्या जा रहा कि object की रूप में यानि कि I का मदब मैं होता है I means होता है मैंने भी होता है I means मेरे भी होगा clear है I means मुझे से भी होगा जैसे मुझे से clear है और I means और क्या हो सकता है मैंने यह हो गया यह सारा होता है यानि कि मैं, मैंने, मेरे, मुझे, मुझे, इन सबकी मीनिम, आई भी हो सकती है, में भी हो सकती है, डिपेंड करता है उसको किसी तरह है, यूज किया गया है, इसी तरह है, आगे आजाईए, बी, बी मिन्स क्या होता है, हम होता है, बी मिन्स हमें भी होता है, बी मिन्स हमें भ है और इसका मलब ऐस्क भी होता है है ना बश्कनतर है subjective हाई उब GU da you अब you mean time to take a you means, क्या होता है तुम्हें होता है एक वोच को सम्मानिके संस में बात किया चाहे, तब क्या होता है, यू मिन्स आप होता है, यू मिन्स आपने होता है, यू मिन्स क्या होता है, आपको होता है, यू मिन्स क्या होता है, आपके होता है, आपके, और यू मिन्स क्या होता है, आपसे भी होता है, चाहे सब्जेक्टिव केस हो, चाहे अब्जेक् इसके बाद में दे, इसके बाद में क्या आता है, अब देखें, दे में वे भी होता है, दे में उन्हें भी होता है, दे में उन्हों में भी होता है, दे में उन्हों में भी होता है, दे में उन्हों में होता है, दे में और क्या होता है, उन्हों में होता है, ये सारा दे का होता है है और देख हमलब उनके भी होता है जैसे उनके पास है ना इनका जो अबजिक्टिव केस होता है दया होता है समझब है अगर मैं sutanस्कों जैसे यहां पर यहां पर यही तो मैं आपको बताना चाहती थी अगर यह आ जाता है आप क्या करोगी अब आपका दिमाग काम करेगा कैसे करेगा देखो मैंने क्या बताया यही तो के आपको क्या लेगिना आये अच्छा लगता है जाप प्रेक्टिस होगा यूनो इस इच्छा लगता है यही तो मैं आपको खिलाना चाहता है अनमार को खिला दिया ना यही तो आपको यही तो के लिए यहां पर मैं तो आपने लिखा आई यहां पर क्या है मुझे नहीं यह तो आप क्या लिखोगे लड़की है ना आप क्या लिखोगे और भाई चाहती थी के लिए वांटेड यह फिक्स है आपको आपका यह चेंज होगा आई के जबे मैं रहेगा तो आई लिखना बाकी यह चेंज होगा यह समझभा है ना इसलिए मैंने आई को इस्टार कर दिया वांटेड टू फिक्स है ठीक है क्योंकि चाहती थी है तो सी वांटेड टू अब दिखाना दिखाना की इमिस क्या होगी दिखें आप लोगों ने क्या किया यही तो यही तो के लिए आपने कर दिया दिस इज वांट वाह अगर वाह रहेगा इमेल है तब आपको सी लिखना है क्लियर है अगर इसी को मैं थोड़ा सा चेंज कर तो यही तो मैं तुम्हें बताना चाहता था तो बाई यह तो है अगर यहां तुम्हें आ जाए तो क्या करना लाश्क में यू कर देना लाश्क में क्या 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 रखना कि यही तो के लिए आपको लगाना इस इज वाट करते थी और इसके बाद वर्ब की अब आपको कैसे काम करना है कैसे काम करना है चुंकि मैंने बताया है word meaning concept को साथ लेकर चलना है तो आप क्या करों सबके पास किताब होगा है न ऐसे किताब होगी शेकर्ड फॉक्ड फॉक्स सेकंड फॉक्ड फॉक्षिल ज youngest वहां पूरापक को सिटिक क्षूज्चन की को सिफिल NederEr जैसे मुन आपके पास किताब है वहां पर आपने लेखा betshock जानना फिर उसका त्रीनों पॉम दिया गया है और इसके बाद में बन है इंग तो लगाई है इसके बाद में फिर जैसे यह तो पहला हो गया है दूसरा आपने देखा कम कम विंस होता है आना यह कम सार्ष फॉम है second form came third form come clear है तीसरा आपने देखा क्या देखा कि month of cook अभी ऐसे random ही ले लेते हैं cook means होता है पकाना cook means क्या होता है second form होगा cooked third form होगा cooked इधना clear है इसके बाद मैं फिर आप देखो play play means क्या होता है घेलना play means होता है खेलना play first form है second form हो जाएगा played और third form क्या हो जाएगा भी या तो आपको गिल played हो जाएगा clear है इसके बाद में अगर बात करें तो next यहां पर कोई ले लिया जाया जैसे eat eat means होता है खाना eat means क्या होता है खाना ये first form eat है second form क्या हो जाएगा आपका eat second form eat हो जाएगा third form हो जाएगा eaten अभी मैंने randomly ले दिया तो आपको करना कुछ नहीं है पांच sentence sorry पांच word meaning खासकर verb related वाला पढ़ना है किताब रहें कि आपको पढ़ना है और पढ़ते सामगे सब्सक्राइब आपको ये eat वाला नहीं पता था तो जो आपको ना मालूम हो उस पर इस्टार मालूम हो तीनों कौम के साथ याद रहें जैसे पांच में से हो सकता है आपको सारा मालूम था लेकिन एक नहीं पता था पांच में से हो सकता है आपको पांचो ना मालूम हो डिपेंड करनता है आपके प्रिवेस नॉलेज के उपर पांच में से पांचो मालूम हो तो आपको नाम आव ओ हो उस पर इचटार लगाओ जैसे आपने पढ़ा गो मिंश जाना गो बेंड़ गबटा आई आत्मा में सेम आ गई समझे दो ना आत्मा परमात्मा का मिला नहीं हो गया है गो आपके लिए नया हो उसको आप जो पौकी बनाओगे न वहाँ पर लिखो और उस पर सेंटेंस बनाओ। कैसे यही तुम्हें आपको यही तो मैं आपको यही तो मैं पकाना चाहता था तो क्या हुजेगा दिस इज वाट आई वांटेट टू कुक यही तो मैं तुमको खिलाना चाहता था तो इस इज वाट आई वांटेट टू और खिलाने को फीड बोलते हैं यह सर बोलते हैं फीड बोलते हैं फीड मेंज होता है खिलान तो फीड यूँ समझें तो आपको इस तरीके से काम कर दो समझ में आया अर्चे से मतलब अब देख आपने concept समझा इसके through आपको क्या करना ह ज्यादा कुछ नहीं करना भाई सुनू पांच पांच का सेट बनाना जल्दी भी नहीं भागना जितना पड़ो solid पड़ो इंग्लिस ऐसी चीज़े एक बार पड़ा लोगी ना जिंदगी बर के लिए भाई मस्ते रहो याद रखो आप जिसे पांच पांच का सेट बनाओ चलाूबो आजिए 5 का सेट और 10 सेट आप एक जिन में काम तो करें सकते हो ना 10 सेट का मतलब कंखे 5-5 का सेट बनाओ 10 सेट सबक्राइब यांट क कि दी जाएगा 50 किना निलीक है नहीं तो अगर आपको 10 नहीं याथ तो 10 अच्छे से याथ करो उसको नोर्स पचाइस्तों को नहीं समयार सब्सक्राइब किसको लखना लाओं में तो आपको याद नहीं था तीनों पॉम केसाफ उसको लिए यह बाई लेगो वह सकता है पचांश में से और sentence आप क्या रहा हूँ, दस भी sentence आप लिकर प्रैक्टिस करो, क्लियर है, वही फिर जो आप sentence लिकर प्रैक्टिस करो, घर में कोई होगा, वही उनको दे दो, कि आप इंदी बोलो, मैं इंग्लिस बता रहा हूँ, तो जब आप बताओगी, तो आपके अंदर का confidence grade होगा, है और जब एक बार confidence grade हो जाएगा, तो सारी चीजें आसान लगने जाएगा, और जहां चीजें आसान लगी, तहां पर इंग्लिस से आपको डेर्ट विल्कुल नहीं, समझ पाये हैं, इसको note down करिए,